दोस्तों, ये है RAEGR ब्रांड का कंडेंसर microphone और इस वीडियो में मैं आपको इस microphone के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप अपने वॉइस क्वालिटी को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। फ़िलहाल जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो मेरे लेवेलियर microphone से है, देखते रहिए। तो ये है RAEGR Vocalz 250। ये एक यूनी डायरेक्शनल कंडेंसर microphone है जो कि आपकी आवाज़ को बहुत ही बढ़िया तरीके से प्रोफेशनल स्टाइल में प्रेजेंट करने वाला है। तो मैं आपको बताता हूँ कि बॉक्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। एक तो ये पॉप फिल्टर है जो कि जो पॉप आवाज़ें हैं उसे एलिमिनेट करता है। ये काफ़ी हद तक काम में आता है और आपने देखा होगा कि काफ़ी प्रोफेशनल microphone के साथ में इस पॉप फिल्टर का उपयोग किया जाता है। बॉक्स में ये दिया हुआ है। ये है विंडशील्ड जो कि जो विंड नॉइज़ है उसे एलिमिनेट करता है। तो विंडी एनवायरनमेंट में आप इस विंडशील्ड का उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए, ये है वो microphone, यूनिडायरेक्शनल condenser microphone है और यहाँ पर है एक्सएलआर पोर्ट। ये केबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये है एक्सएलआर टू ऑडियो पिन। इसे आप आपके जो स्मार्टफोन है या फिर डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप का जो three point five M M audio jack है उसमें डाल सकते हैं। ये अडेप्टर भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है और ये जो अडेप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये खास करके आप अपने डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप के साथ में यूज़ कर सकते हैं। यूएसबी टू mic इन और स्पीकर आउट। ये है शॉक माउंट जो कि जो microphone है उसके साथ में आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो एरिया है यहाँ पर आप जो microphone है उसे प्लेस कर सकते हैं। जब मैं इसका सेटअप करूँगा तब आपको समझ में आ जाएगा। और ये देखिए, ये है स्टैंड, ये है mic स्टैंड और ये मेटल का बना हुआ है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है। और ये जो mic स्टैंड है इसे आप टेबल के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए ये देखिए, ये जो क्लैंप है ये दिया हुआ है। तो ये जो पूरा सेटअप है microphone का ये मैं कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि ये जो microphone है इसे आप किस प्रकार से सेट कर सकते हैं और फिर इसकी जो क्वालिटी है वो भी चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये जो क्लैंप है इसे यहाँ पर कनेक्ट करना है। इस स्क्रू को आप टाइट कर सकते हैं और ये जो भाग है इसे आपको टेबल का जो एज है वहाँ पर कनेक्ट करना है। ये जो स्टैंड है ये देखिए इस प्रकार से एक्सटेंड हो जाता है। काफ़ी बड़ा स्टैंड है और ख़ास करके जो माइक्रोफोन्स है उसके लिए बनाया हुआ है। यहाँ पर जो microphone है उसे आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये जो शॉक माउंट है यहाँ पर कनेक्ट होगा पहले। यहाँ पर जो शॉक माउंट है उसे मैंने कनेक्ट कर दिया है और इसका जो एंगल है आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये लीजिए, मैं इसे टाइट कर लेता हूँ। ये जो भाग है शॉक माउंट का, यहाँ पर आप इस microphone को इस प्रकार से अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, जो केबल्स है वो microphone में जाने वाले हैं। ये तो बहुत ही आसान है और ये जो चीज़ है आप अपने डेस्कटॉप या फिर जो लैपटॉप है उसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली जो विंडशील्ड है इसका उपयोग करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो ये विंडशील्ड का भी उपयोग कर सकते हैं। अगर आपका जो वॉइस है उसमें इम्प्रूवमेंट मिलता है तो डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पर ये जो पॉप फिल्टर है इसका उपयोग करने वाला हूँ। तो जो सेटअप है मैं टेबल पर कर देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए जो सेटअप है मैंने कर दिया है। ये जो पॉप फिल्टर है इसे मैंने यहाँ पर इस प्रकार से जो microphone है उसके सामने रखा हुआ है और microphone का पोजीशन इस प्रकार से है, इसलिए क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें तो जो microphone है वो इस तरफ पॉइंटेड है, इस तरफ microphone नहीं है। तो अगर आपको आपकी आवाज़ को अच्छी तरीके से कैप्चर करना है तो ये जो साइड है ये आपके मुंह के पास होना चाहिए। अब ये जो कंडेंसर microphone है इसके जितना आप नज़दीक रहेंगे उतना बढ़िया क्वालिटी पिकअप करने वाला है और जो बैकग्राउंड आवाज़ें हैं काफ़ी हद तक उसे कैप्चर नहीं करने वाला है। फ़िलहाल जो भी आवाज़ आप सुन रहे हैं वो मेरे लवेलियर microphone से सुन रहे हैं। मैं इसे कनेक्ट करता हूं, लेकिन इसके पहले मैं आपको एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूं और वो ये है कि ये जो microphone है अगर आप अपने कैमरा के साथ में यूज़ करना चाहते हैं, फ़िलहाल मैंने इसे कैमरा के साथ में कनेक्ट नहीं किया है, लेकिन अगर मैं इसे कैमरा के साथ में कनेक्ट करना चाहता हूँ तो ये जो microphone है इसे मुझे पावर देना पड़ेगा, एक्सटर्नल पावर। उसके लिए अगर आप चाहें तो किसी एक्सटर्नल ऑडियो रिकॉर्डर का उपयोग कर सकते हैं जो कि फैंटम पावर प्रोवाइड करेगा इस microphone को प्लस 48 वोल्ट का। लेकिन अगर आप इस microphone को आपके लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के साथ में यूज़ करना चाहते हैं तो ये जो अडेप्टर है ये मोर देन सफिशिएंट है, क्योंकि जो पावर है आपका जो डेस्कटॉप है और जो लैपटॉप है उसके ज़रिए इस microphone को मिल जाएगा। तो वहाँ पर आपको कोई भी एक्सटर्नल पावर सोर्स यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अभी जो microphone है इसे मैं मेरा जो कैमरा है उसके साथ में कनेक्ट करता हूँ और इसे एक्सटर्नल पावर भी दे रहा हूँ प्लस 48 वोल्ट का। तो अब ये जो microphone है मैंने कनेक्ट कर दिया है मेरे कैमरा के साथ में और जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो इसी microphone से है। मैं आपको फिर से बता दूं कि जो microphone है वो यहाँ पर पॉइंट कर रहा है, ये देखिए। और अगर मैं इसे घुमा दूं तो जो आवाज़ है शायद वो थोड़ा बहुत कम हो गया होगा। और फिर से मैं इसे जो नॉर्मल पोजीशन है उस पर लेके आता हूँ ताकि जो microphone है वो मेरे मुंह के पास हो। तो अब जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो ये microphone रिकॉर्ड कर रहा है और जो पॉप फिल्टर है इसे मैं यहाँ पर सामने लेके आता हूँ। तो इस प्रकार से अगर आप इस microphone का उपयोग करना चाहते हैं, जितना नज़दीक आप रहेंगे इस microphone के उतना ही बढ़िया ये साउंड कैप्चर करने वाला है। तो podcasting के लिए या फिर अगर आप एक यूट्यूबर हैं, अपना जो वॉइस है उसे इम्प्रूव करना चाहते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन अगर आप इस microphone को आपका डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप के साथ में यूज़ करना चाहते हैं तो उसकी क्वालिटी कैसी होगी, चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर भी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप ये अडेप्टर का उपयोग करते हैं और इस microphone को आपका जो डेस्कटॉप है या फिर जो लैपटॉप है उसके साथ में कनेक्ट करते हैं, जो डिवाइस सेटिंग है वहाँ पर जाके microphone का जो गेन है उसे आपको इंक्रीज़ करना पड़ेगा, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो गेन है काफ़ी कम है और हो सकता है कि कुछ भी आउटपुट आपको ना मिले या फिर बहुत ही लो आउटपुट मिले। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो microphone का गेन है आपके डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप पर उसे आपको इंक्रीज़ करना है, उसके बाद में आपको बढ़िया क्वालिटी इस microphone से मिल सकती है। ये जो रिकॉर्डिंग मैं कर रहा हूँ इस वक्त मैंने फ़ैन को ऑफ रखा हुआ है और इस प्रकार से ये जो microphone है रिकॉर्ड करने वाला है आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप पर डायरेक्टली।
तो इससे आपको आइडिया मिल गया होगा कि डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप पर ये जो microphone है इसे आप अगर डायरेक्टली कनेक्ट करते हैं तो जो साउंड क्वालिटी है कैसी होने वाली है। तो अब मैंने इस microphone को लैपटॉप के साथ में कनेक्ट किया हुआ है, फ़ैन ऑन है और मैं बात कर रहा हूँ। जो फ़ैन की आवाज़ है काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुकी होगी।
तो दोस्तों ऐसी है क्वालिटी इस microphone की। I am sure आपको ये जो क्वालिटी है काफ़ी पसंद आई होगी। फिलहाल जिस रूम में मैं हूँ यहाँ पर ज़्यादा आवाज़ नहीं है, जो एसी है उसकी थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है और बैकग्राउंड में मैं जो बर्ड्स है उनकी आवाज़ें सुन पा रहा हूँ। तो वो जो आवाज़ें हैं डेफिनेटली जो microphone है ये कैप्चर नहीं करने वाला है। मैं थोड़ी देर साइलेंट रहता हूँ ताकि आपको आइडिया मिल जाएगा कि रूम नॉइज़ कैसा है। तो दोस्तों अगर आप ये RAEGR condenser microphone ख़रीदना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसका प्राइसिंग है 3,999 रुपीज़। ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा, इसकी जो साउंड क्वालिटी है ये आपको कैसे लगी, कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।